बीजेपी ने दमो उक्चनाव में प्रचार का बिगुल फूंग दिया है सेम शिवराज ने दमो कलेक्टरीट में पार्टी प्रत्याश्री राहूल लोधी का परचा दाखिल करवाया स्मॉके पर बीजेपी अधेक्ष वीडी शर्मा और मंत्री गोपाल भार्गव भी मौजूद थे वीडिया से चर्चा के दौराँ सेम शिवराज ने दमो उक्चनाव जीतने का दावक किया है उन्होंने कहा कि राहूल लोधी बिना शर्थ पीजेपी में शामिल हुए है सेम शिवराज ने आरूप लगाया कि कॉंग्रस कमलनात ने दमो मैडिकल कॉलेज के निर्माण में अरंगा लगाया इन दोनों की वज़ा से दमो विकास में पिछड़ गया है कॉंग्रस ने दमो की जनता को ठगा है जिसका जवाब उप्चनाओ में मिलेगा मुखमंत्री ने टिकाओ विकाओ के आरूपो को लेकर भी कॉंग्रस पर जमकर हमला बोला अर्थी जनता पाल्टी विकास और जनकल्यान के मुद्धे पर चुनाओ लड़ रही है कांग्रेस के समा साल के सासनकाल में विकास ठप हो गया था जनकल्यान बाधित हो गया था कि बल विकास ने रोका गया जनता के कल्यान की एक एक योजना बंद कर दी गई चाहे संबल हो, मुकमंतिर तीर से दरसन हो, लाली लक्षमी हो, किसानों के खाते में पैसा डालना हो, जनता ठगी गई और जब यहां विकास बाधित हुआ, तो राहूल ने फैस्टा किया कि हम ऐसी विदायकी का क्या करेंगे, जिसमें दमो का विकास ही नहीं हो सकता दमो के मेडिकल कॉलेज के निर्मान में सबसे बड़ी बादा थी, कांग्रियस और कमर्णाथ, जब चर्चा हुई तो राहूल ने एक ही एक्षप रिकाट की कि मैं तो सर्थ छोड़ दूँगा, मुझे दमो का विकास चाहिए, मेडिकल कॉलेज चाहिए, और भारती जनता प असर नहीं छोड़ी, और अफिर जैसे भारती जनता पारिटी का सासन आया, हमने फिर दमो के विकास की यात्रा फिर प्रारंब कर दी, विकास के मुद्धे पर ही हम चुनाओ लड़ेंगे, और भारी बहुमत से सांदार वोटों से जिए, यह पहले भी वे चिला चुके और कुछ नहीं मिलता, तो ठिकाओ और ऐसे आरोब के जिससे तो खुद कांग्रेस गिरी रही, विकाओ थी कांग्रेस की सरकार बैच दिया था, इस्थाना अंतरन से लेके सब चीजों बेना परिसे के कुई काम नहीं होता, जिन लोगों ने दलाली का अज़्दा बना दिया, म अल्ला भावन को सेकरेटरी मज़ राइप को उनके महसे य ही हो.